Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं प्रत्यय। लास्ट वीडियो हमने उपसर्ग का किया था, आप लोगों ने उसे अच्छे से समझा होगा और उपसर्गों को याद करने की कोशिश भी की होगी। तो आज प्रत्यय करते हैं। प्रत्यय क्या होते हैं मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि जब किसी मूल धातु के बाद प्रत्यय लगता है तो उस शब्द का अर्थ बदल जाता है। तो प्रत्यय जो है वो क्या है, शब्दांश होते हैं, ठीक है, जो कि किसी मूल धातु के बाद लगकर शब्द का निर्माण करते हैं। अब देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल में जैसे खेल, खेल के बाद आड़ी प्रत्यय लगा, खिलाड़ी बना। मेल में आवट प्रत्यय लगा, मिलावट बना। पढ़ में आकू प्रत्यय लगा तो पढ़ाकू बना। झूल में आ प्रत्यय लगा तो झूला बना। यहाँ पर आड़ी, आवट, आकू, आ, ये क्या है, प्रत्यय हैं। तो यहाँ आपको क्या समझना है कि जैसे खिलाड़ी है तो इसमें आप खिल जो है वह मूल धातु नहीं है, खिल जो है वह कोई भी शब्द नहीं होता है। शब्द क्या होता है, खेल, ठीक है। खेल में आड़ी प्रत्यय लगने पर बना खिलाड़ी। ऐसे ही मिल जो है वह शब्द नहीं होता है, क्या होता है, मूल शब्द होता है मेल। मेल में आवट प्रत्यय लगा और बना मिलावट, ठीक है। हिंदी में प्रत्यय तीन प्रकार के होते हैं, जैसे उपसर्ग में थे प्रत्यय, संस्कृत के प्रत्यय, हिंदी प्रत्यय और विदेशी प्रत्यय। हिंदी के प्रत्यय जो हैं वो कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय हैं, इनको हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे संस्कृत के प्रत्यय। इत, हर्षित, गर्वित, लज्जित, पल्लवित। यहाँ पर इत प्रत्यय जो है वह लगा है। हर्ष में इत प्रत्यय लगा, हर्षित बना। गर्व में इत प्रत्यय लगा, गर्वित बना। लज्जा में इत प्रत्यय लगा, लज्जित बना। पल्लव में इत प्रत्यय लगा तो पल्लवित बना। इसी तरीके से इक, अब देखिए इक जो है प्रत्यय लगने से जो पहला वर्ण होता है उसमें वृद्धि हो जाती है। कैसे? जैसे कि मानसिक, तो मानसिक जो है उसमें देखिए जो मूल शब्द है वो क्या है, मनस, ठीक है। मनस धन इक, धार्मिक में धर्म धन इक, मार्मिक में मर्म धन इक, पारिश्रमिक में परिश्रम धन इक। अब यहाँ पर आप देखिए एक एक शब्द जो है उसको ध्यान दीजिए। यहाँ पर मानसिक कैसे बना, मनस में जैसे ही एक प्रत्यय लगता है वैसे ही पहले वाले जो वर्ण है उसमें वृद्धि हो जाती है। इसी तरीके से मानसिक हो गया। ऐसे ही धर्म में एक प्रत्यय लगते ही धा के ऊपर आ स्वर जो है जुड़ गया, बन गया धार्मिक। मर्म में एक प्रत्यय लग के बन गया मार्मिक, ठीक है। तो मर्मिक नहीं बनेगा, धार्मिक नहीं बनेगा, मानसिक नहीं बनेगा, क्या बनेगा? मानसिक, धार्मिक और मार्मिक। ये जब एक प्रत्यय लगता है तब पहले वर्ण में क्या हो जा रही है? वृद्धि हो जा रही है। इसी तरीके से पारिश्रमिक को ध्यान से देखिए, यहाँ पर उपसर्ग और प्रत्यय दोनों है। परि धन श्रम धन इक, ठीक है। परि परिश्रम जो है, एक तो ये मूल शब्द है और इसमें भी यदि उपसर्ग निकालें तो परिधन श्रम धन इक, इक प्रत्यय जैसे लगता है वैसे ही पारिश्रमिक हो जाता है। और यदि यहाँ पर इक प्रत्यय नहीं होता तो ये बनता परिश्रम। क्यों? क्योंकि श्रम के आगे उपसर्ग लगा परि तो केवल बना परिश्रम, लेकिन जैसे ही इक प्रत्यय जुड़ा तो पहले वर्ण में क्या हो गई? वृद्धि, और बन गया पारिश्रमिक। तो ये आपको थोड़ा समझ में आया होगा। नेक्स्ट है ईय, भारतीय, मानवीय, राष्ट्रीय, स्थानीय, ठीक है। ई प्रत्यय लगते ही भारत में ई प्रत्यय लगते ही क्या बना? भारतीय। मानव में ई प्रत्यय लगते ही बना मानवीय। राष्ट्र में ई प्रत्यय लग, ई प्रत्यय लगते ही बना राष्ट्रीय, और स्थान में ई प्रत्यय लगते ही क्या बना? स्थानीय। एय, आग्नेय, पाथेय, राधेय, कौन्तेय, ठीक है, यहाँ पर ए प्रत्यय लगा है। तम में देखिए अधिकतम, महानतम, वरिष्ठतम और श्रेष्ठतम। अब शब्द शुद्धि में देखिए वरिष्ठ कोई शब्द नहीं होता है, क्या होता है? वरिष्ठ, ठा होता है, टा नहीं होता है। इसी तरीके से श्रेष्ठ, श्रेष्ठ में हम ध्यान नहीं देते हैं, श्रेष्ठ नहीं होता है, श्रेष्ठ होता है। नेक्स्ट है वान प्रत्यय, धनवान, बलवान, गुणवान, दयावान, यहाँ पर वान प्रत्यय लगते ही ये शब्द बन जाता है। नेक्स्ट है मान, मान क्या है? प्रत्यय, जैसे श्री के पीछे लगा मान श्रीमान, शोभाय के पीछे लगा मान शोभायमान, शक्ति के पीछे मान लगा शक्तिमान, बुद्धि के पीछे लगा मान बुद्धिमान। त्व, गुरुत्व, लघुत्व, बंधुत्व, नेतृत्व। अब यहाँ पर देखिए एक चीज ध्यान देना है आपको, गुरुत्व, तो यहाँ पर गुरु जो है उसमें रा के पीछे बड़े ऊ की मात्रा न होकर छोटे ऊ की मात्रा होती है और जब बनता है गुरु, ठीक है, ध्यान देना है आपको, कभी यदि आपने नहीं दिया हो तो गुरु में रा के पीछे छोटे ऊ की मात्रा है, बड़े ऊ की मात्रा नहीं है। गुरुत्व, लघुत्व, बंधुत्व, नेतृत्व। चलिए तो जो छोटी छोटी मिस्टेक हम करते हैं और हमें पता नहीं चलता है, तो यहाँ पर आप ये भी चीज ध्यान देना है आपको प्रत्यय सीखते वक्त। शाली, वैभवशाली, गौरवशाली, प्रभावशाली, शक्तिशाली। शाली क्या है? प्रत्यय है। तो एग्जाम में यदि आपको प्रत्यय याद है तब भी आप प्रत्यय को बाहर कर लेते हैं तो अपने आप ही आपको आंसर मिल जाता है। तर, श्रेष्ठतर, उच्चतर, निम्नतर, लघुतर। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था श्रेष्ठतर है, श्रेष्ठ है, श्रेष्ठ नहीं है। ठीक है, ठा आएगा यहाँ पर। इसी तरीके से लघुतर, जब चलिए तो इनको हम एक बार दोबारा से याद करने की कोशिश करते हैं संस्कृत के प्रत्यय। इत, इक, ईय, एय, तम, वान, मान, त्व, शाली, तर। कैसे? दोबारा बोलिए। इत, इक, ईय, एय, तम, वान, मान, त्व, शाली और तर। ये संस्कृत के प्रत्यय थे। नेक्स्ट हम देखेंगे हिंदी के प्रत्यय। तो यहाँ मैंने आपको पहले भी बताया था कि हिंदी के प्रत्यय जो है वो दो टाइप हैं, कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। कृत प्रत्यय जो क्रिया के बाद में लग रहा है, तद्धित प्रत्यय जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के बाद लग रहा है। ठीक है, चलिए यहाँ पर देखिए संज्ञा की रचना करने वाले कृत प्रत्यय, जैसे है न, तो ना लगकर क्या बन गया? बेलन, ना लगकर बन गया बंधन, ना लगकर बन गया नंदन, और ना लगकर क्या बन गया? चंदन। तो यहाँ पर बेलन जो है उसमें मूल शब्द क्या है? बेल, बंधन में बंध, नंदन में नंद, चंदन में चंद। ये क्या है? ये मूल शब्द है और ना जो है इनके पीछे प्रत्यय लग रहा है। नेक्स्ट है ई, जैसे बोली, सोची, सुनी, हँसी। तो यहाँ पर बड़ी ई की मात्रा जो है वो प्रत्यय का काम कर रही है। आ प्रत्यय देखिए, हमने उपसर्ग जो है वो आ देखा था, अब हम देखेंगे प्रत्यय आ, जैसे झूला, भूल के आगे आ लगा भूला, खेल के आगे आ लगा खेला, मेल के आगे आ लगा मेला। नेक्स्ट देखिए अन, मोहन, रटन, पठन। तो यहाँ पर अन जो है वो प्रत्यय लगा है। आहट में देखिए बड़बड़ाहट। चलिए तो ये हमने देखा ना, ई, आ, अन, आहट, ये संज्ञा की रचना करने वाले कृत प्रत्यय हैं। नेक्स्ट देखिए विशेषण की रचना करने वाले कृत प्रत्यय, आड़ी, एरा, आऊ, उ। आड़ी देखिए हमने पहले भी देखा था, खिलाड़ी, कबाड़ी, खेल के आगे आड़ी लगा खिलाड़ी बना, ठीक है, कबाड़ के आगे आड़ी लगा कबाड़ी, एरा लुटेरा, बसेरा, आऊ देखिए बिकाऊ, टिकाऊ, दिखाऊ, ऊ झाड़ू, झाड़ के आगे ऊ लगा झाड़ू, ठीक है, बाजार के आगे ऊ लगा बाजारू, चालू, खाऊ, ठीक है, इस तरीके से आपने देखा। नेक्स्ट देखते हैं कृत प्रत्यय के भेद। तो कृत प्रत्यय के भेद हैं कृतवाचक, कर्मवाचक, करणवाचक, भाववाचक और क्रियावाचक। कृतवाचक कर्ता का बोध कराने वाले प्रत्यय कृतवाचक प्रत्यय कहलाते हैं, जो कि किसका बोध करा रहे हैं? कर्ता का बोध करा रहे हैं। जैसे हार, तो पालनहार, चाखनहार, राखनहार, वाला देखिए रख वाला, लिखने वाला, पढ़ने वाला, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट है क, रक्षक, भक्षक, पोषक, शोषक। अक प्रत्यय लगते ही लेखक, गायक, पाठक, नायक। ता प्रत्यय लगते ही दाता, सुंदरता। अब देखिए यहाँ पर जिन पर फोकस करना होता है उनको मैं आपको बताने की कोशिश करती हूँ। सुंदरता ये शब्द बना ता प्रत्यय लगकर, लेकिन यदि आपके एग्जाम में आता है सौंदर्यता तो वो गलत होगा, ठीक है, क्योंकि सुंदर के आगे ता लगकर सुंदरता बन सकता है, लेकिन सौंदर्य के आगे ता नहीं लगेगा। वहां पर जो शब्द बनेगा वो होगा सौंदर्य। नेक्स्ट है कर्मवाचक कृत्य प्रत्यय। अब ये कर्म का बोध कराएंगे, जैसे ओना, खिलौना, बिछौना। नी प्रत्यय लगा तो बना ओढ़नी, मथनी, छलनी। ना प्रत्यय लगा तो बना पढ़ना, लिखना, गाना, ठीक है। तो इस तरीके से अब आपको ये प्रत्यय लगाकर जो है वो शब्द बनाने आए होंगे। नेक्स्ट देखिए करणवाचक कृत प्रत्यय। साधन का बोध कराने वाले कृत प्रत्यय करणवाचक प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे अन्न, पालन, सोहन, झाड़न। नी लगकर बना चटनी, कतरनी, सूंघनी। ऊ प्रत्यय लग के बना झाड़ू, चालू। ई प्रत्यय लग के बना खांसी, धांसी, फांसी। भाववाचक कृत प्रत्यय। अभी आपको ये ये याद नहीं रखने हैं, बस थोड़ा सा आपको आइडिया लगने के लिए थोड़ा डेफिनेशन जो है वो बताती हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो क्रिया के जो भाव का बोध कराने वाले प्रत्यय भाववाचक कृत प्रत्यय कहलाते हैं। आप जैसे मिलाप, विलाप, आवट देखिए सजावट, मिलावट, लिखावट। तो यहाँ पर जो है वो क्या है, आवट जो है वो क्या है, प्रत्यय है। आव देखिए बनाव, खिंचाव, तनाव। आई देखिए लिखाई, खिंचाई, चढ़ाई। नेक्स्ट है क्रियावाचक कृत्य प्रत्यय। अब ये देखिए क्रिया शब्दों का बोध कराएंगे, जैसे आया, बोया, खाया, है ना, यहाँ पर या प्रत्यय लगा है। गाकर, देखकर, सुनकर, तो यहाँ पर कर प्रत्यय लगा है। आ देखिए सूखा, भूला, तो आ जो है वो हमने बहुत बार देख लिया। ता देखिए खाता, पीता, लिखता, तो ये सारे क्या थे, कृत प्रत्यय थे।
नेक्स्ट देखिए, तद्धित प्रत्यय, क्रिया को छोड़कर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में जोड़कर नए शब्द बनाने वाले प्रत्यय तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। तो यहाँ पर किससे बनेंगे? संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण से बनेंगे। ये देखिए, मानव, मानव में ता प्रत्यय लगा, क्या बना? मानवता। जादू में गर प्रत्यय लगा, जादूगर बना। बाल में पन प्रत्यय लगा, बालपन बना। लिख में आई प्रत्यय लगा तो लिखाई बना। इसी तरीके से जैसे कृत प्रत्यय के भेद थे उसी तरीके से तद्धित प्रत्यय के भी भेद हैं। कृतवाचक, भाववाचक, संबंधवाचक, गुणवाचक, स्थानवाचक, ऊनतावाचक और स्त्रीवाचक। तो इनके भेद जो हैं वो आपको नहीं पूछे जाएंगे। यहाँ देखिए, कर्तवाचक जो तद्धित प्रत्यय है वहां पर कर्ता का बोध कराने वाले तद्धित प्रत्यय, जैसे आर प्रत्यय लगा सोनार बना, लोहा में आर प्रत्यय लगा लोहार बना, ठीक है, कुम्हार बना। ई प्रत्यय लगा तो माली बना, तेली बना। वाला प्रत्यय लगा तो गाड़ी वाला, टोपी वाला, इमली वाला। भाव की यदि बात आ जाए तो देखिए, आहट लगते ही कड़वाहट बना, ता लगते ही सुंदरता, मानवता, दुर्बलता बना। आपा लगते ही मोटापा, बुढ़ापा, बहनापा। ई प्रत्यय लगते ही गर्मी, सर्दी, गरीबी, ठीक है। तो ये क्या है? भाववाचक से बने प्रत्यय हैं। नेक्स्ट देखिए, संबंधवाचक तद्धित प्रत्यय, जो कि संबंध का बोध कराएंगे, जैसे शरीर से शारीरिक। अब देखिए यहाँ पर एक प्रत्यय लगते ही जो पहला वर्ण होता है उसमें वृद्धि हो जाती है। शरीर में एक प्रत्यय लगा, शारीरिक बना। ध्यान देना है, शारीरिक। समाज में एक प्रत्यय लगा, सामाजिक। मानस में एक प्रत्यय लगा, मनस में एक प्रत्यय लगा, मानसिक, ठीक है, मानस नहीं, मनस में एक प्रत्यय लगा, मानसिक। आलू देखिए, कृपालु, श्रद्धालु, ईर्ष्यालु। ईला में रंगीला, चमकीला, भड़कीला। तर में देखिए कठिनतर, समांतर, उच्चतर। नेक्स्ट देखिए, गुणवाचक तद्धित प्रत्यय, जो गुण का बोध कराएंगे, जैसे वान, गुणवान, धनवान, बलवान। ईय प्रत्यय लगा भारतीय, राष्ट्रीय, नाटकीय। आ प्रत्यय लगा सूखा, रूखा, भूखा। ई प्रत्यय लगा क्रोधी, रोगी, भोगी। तो इससे क्या बने? गुण का बोध कराएगा ये, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, स्थानवाचक तद्धित प्रत्यय, जो कि स्थान का बोध कराएंगे, जैसे वाला, शहर वाला, गांव वाला, कस्बे वाला। यहाँ पर वाला जो है क्या है? प्रत्यय है। ईया, उदयपुरिया, जयपुरिया, मुंबईया, यहाँ पर क्या लग रहा है? ईया प्रत्यय लगा रहा है, ठीक है। उदयपुर में ईया प्रत्यय लगा, उदयपुरिया बन गया। जयपुर में ईया प्रत्यय लगा, जयपुरिया बन गया। मुंबई में ईया प्रत्यय लगा तो क्या बन गया? मुंबईया बन गया।
नेक्स्ट है ई, रूसी, चीनी, राजस्थानी, ठीक है, राजस्थान में ई प्रत्यय लगा, क्या बना? राजस्थानी। नेक्स्ट है देखिए लघुता का बोध कराने वाले तद्धित प्रत्यय। देखिए ईया, जैसे लुटिया, लोटा में ईया प्रत्यय लगा तो क्या बना? लुटिया। घटिया, ई प्रत्यय लगा, देखिए प्याली, नाली, बाली, यहाँ पर ई प्रत्यय लगा। ड़ी देखिए पंखुड़ी, आंतड़ी। ओला देखिए खटोला, सपोला, मंझोला। तो इस तरीके से ये शब्द जो है वो बन रहे हैं प्रत्यय लगकर। स्त्रीवाचक तद्धित प्रत्यय जो स्त्रीलिंग का बोध कराएँगे, जैसे आइन, पंडिताइन, ठाकुराइन, ठीक है, पंडित में आइन लग गया तो पंडिताइन बन गया, ठाकुर में आइन लग गया ठाकुराइन बन गया। इन देखिए माली में इन प्रत्यय लगा, मालिन बन गया। तो जैसे ही इन प्रत्यय लगता है बड़ी की मात्रा छोटी में बदल रही है, ठीक है। नी देखिए मोर में नी लगा मोरनी बन गया, शेर में नी लगा शेरनी बन गया। आनी देखिए सेठानी, देवरानी, जेठानी। इन्हीं देखिए कमलिनी और नंदिनी, ठीक है। तो चलिए एक बार हम इनको दोबारा से रिपीट करते हैं जिससे कि आसानी से याद हो सके। देखिए तद्धित प्रत्यय की हमने बात की थी, आर, ई, वाला, आहट, ता, आपा, ई, इक, आलू, इला और तर। नेक्स्ट वान, ईय, आ, ई, वाला, इया, ई, इया, ई, ड़ी, ओला, आइन, इन, नी, आनी और इनी। ये सभी क्या थे? तद्धित प्रत्यय थे, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे उर्दू के प्रत्यय। उर्दू के प्रत्यय कौन-कौन से होते हैं? उर्दू भाषा का हिंदी भाषा के साथ लंबे समय तक प्रचलन में रहने के कारण हिंदी भाषा में उर्दू भाषा के प्रत्यय भी प्रयोग में आने लगे। जैसे गी, ताजगी, बानगी, सादगी, कारीगर, बाजीगर, सौदागर, यहाँ गर प्रत्यय लग रहा है। नकलची, तोपची, अफीमची, यहाँ पर ची प्रत्यय लग रहा है। हवलदार, जमींदार, किराएदार, यहाँ दार प्रत्यय है। आदमखोर, चुगलखोर, रिश्वतखोर, यहाँ पर खोर प्रत्यय है। तो उर्दू में तो उपसर्ग और प्रत्यय जो है वो कैसे होते हैं, वहां पर संधि नहीं देखने को मिलती है। वहां जैसे के जैसे उपसर्ग हैं, जैसे के जैसे प्रत्यय हैं, तो वो उस मूल शब्द के साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है। देखिए आदम में खोर लगा आदमखोर, चुगल में खोर लगा चुगलखोर, रिश्वत में खोर लगा रिश्वतखोर। कुछ भी बदलाव नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर प्रत्यय जो है वो याद करने वाली बात है। खिदमतगार, मददगार, गुनहगार, यहाँ गार प्रत्यय लग रहा है। बाबरनामा, जहांगीरनामा, सुलहनामा, यहाँ नामा लग रहा है। धोखेबाज, नशेबाज, चालबाज, यहाँ बाज प्रत्यय है। जरूरतमंद, एहसानमंद, अक्लमंद, यहाँ मंद प्रत्यय है। सिकंदराबाद, औरंगाबाद, मौजमाबाद, यहाँ आबाद प्रत्यय है।
इंदा देखिए मशिंदा, शर्मिंदा, परिंदा, है ना। ईश प्रत्यय, ईश प्रत्यय साजिश, ख्वाहिश, फरमाइश। गाह देखिए ख्वाबगाह, ईदगाह, दरगाह। गीर देखिए आलमगीर, जहांगीर, राहगीर। आना देखिए नजराना, दोस्ताना, सालाना। इयत प्रत्यय लगते ही इंसानियत, खैरियत, आदमियत। इन प्रत्यय लगते ही शौकीन, रंगीन, नमकीन। कार प्रत्यय लगते ही सलाहकार, लेखाकार, जानकार। दान प्रत्यय लगते ही खानदान, पीकदान, कूड़ादान और बंद प्रत्यय लगते ही कमरबंद, नजरबंद और दस्तबंद। यहाँ पर मैंने आपको एक एक शब्द जो है वो इसलिए करवा रही हूँ, यदि आपके शब्द शुद्धि में वो शब्द शुद्धि में वो वर्ण जो है, यदि आपके शब्द शुद्धि में वो शब्द आ जाए तो वो कैसे लिखा हुआ मिलेगा, तो यहाँ पर उसकी समझ भी आपको हो जाए, इसलिए यहाँ पर शब्द जो है उनको भी ध्यान में देना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ ख्वाहिश है जो कैसे लिखा जाएगा, तो ये शब्द शुद्धि के अकॉर्डिंग आपको देखने वाली बात है, इसलिए एक एक शब्द जो है उसको भी पढ़ा जा रहा है। तो अब हमने उपसर्ग और प्रत्यय कंप्लीट कर लिए हैं। चलिए अब हम उपसर्ग और प्रत्यय दोनों के ही अभ्यास प्रश्न जो है वो देखेंगे और इनके आंसर जो है वो आपको ढूँढने हैं इन्हीं उपसर्ग और प्रत्यय में जो अभी तक आपने पढ़ा है। निम्नलिखित में किसमें अ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? देखिए अनुज, अनुगामी, अनपढ़ और अटल। तो किसमें आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? यदि एक एक शब्द जो है आपने देखे हैं उपसर्ग वाले तो आप इसका आसानी से आंसर दे पाओगे। तो ये एक जो है वो मैं आपको करवाऊँगी, उसके बाद आपको ये देखना है। देखिए अनुज, अनुज में क्या है, मैंने आपको समझाया भी था अनुज को कि अनुधन ज, तो यहाँ पर अनु उपसर्ग है, आ नहीं है। अनुगामी में देखिए अनुधन गामी, यहाँ पर भी नहीं है। अनपढ़ में देखिए अन धन पढ़, अनपढ़ है ये। और यहाँ देखिए सा में क्या है, अटल, यानी अधन टल, तो यहाँ पर अ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, आंसर हो गया सा। किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है। अवगुण, कपूत, लड़ाकू, लाचार, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऐसा है जिसमें उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है, तो ये आप बताएँगे। आपको वापस वीडियो को देखना है और तो वहां आपको एक एक शब्द जो है वो ध्यान में देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शेरनी शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय है, तो शेरनी में कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है? यहाँ आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि तुर्की भाषा के हैं, संस्कृत भाषा के हैं या हिंदी भाषा के हैं, आपको डायरेक्ट पूछा जाएगा कि इसमें से कौन सा प्रत्यय कौन सा उपसर्ग है। तो शेरनी में कौन सा प्रत्यय है? नी, अनी, रनी या कनी, ये आप बताएँगे। चचेरा शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है? आ है, एरा है, चेरा है या इरा है, ठीक है। तो बिल्कुल देख के ही आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि हम अब तक एक एक शब्द जो है इसी तरीके से पढ़ते आए हैं।
नेक्स्ट देखिए, देवरानी में मूल शब्द है, तो ये तो बिल्कुल अभी ही हमने पढ़ा था देवरानी में कि स्त्रीलिंग शब्द जो है वो बन रहा था प्रत्यय लगकर, तो उसमें मूल शब्द क्या होगा, तो प्रत्यय को हटा लेंगे, अपने आप मूल शब्द जो है वो पता चल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, तो यहाँ पर देखिए मूल शब्द जो है आनी तो नहीं होगा और ना ही ई होगा, या तो देवर होगा या देव होगा, तो इनको आपको बताना है। हिंदी में प्रत्यय के भेद हैं, तो हिंदी में कितने हैं प्रत्यय के भेद, ये आपको बताने हैं, जिसमें मैंने आपको बताया था तद्धित प्रत्यय और कृत प्रत्यय। निम्नलिखित उपसर्ग लगाकर प्रत्येक के दो दो शब्द बनाइए। अब इनकी प्रैक्टिस जो है करने से आपको क्या होगा, एग्जाम में आसानी होगी। तो अनु में शब्द लगाकर बनाना है आपको, दो दो शब्द बनाने हैं। को में लगाना है अभी, नी, पर, आ, बा, अन, ये सब क्या है, उपसर्ग हैं। इनके आगे शब्द लगाना है और मूल शब्द लगाना है और शब्द को बनाना है, ऐसे आपको करना है। नीचे लिखे शब्दों में से उपसर्ग अलग करके लिखिए। अब यहाँ पर इसका अपोजिट करना है, उपसर्ग अलग करना है, मूल शब्द बाहर करना है। इसी तरीके से प्रत्ययों से दो दो शब्द बनाइए। देखिए यहीं से एग्जाम में आपके क्वेश्चन जो है वो फंस जाएगा, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि यहाँ प्रैक्टिस जो है वो कर लीजिए। एक वीडियो में आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी और आपको समझ में आ जाएगा। निम्नलिखित प्रत्ययों से दो दो शब्द बनाइए। इत, इय, त्व, आड़ी और हार, ये क्या है, ये सभी प्रत्यय हैं, हमने पढ़े। अब इनमें दो दो शब्द बनाकर क्या बनाना है, यहाँ पर प्रत्यय लगाकर मूल शब्द में और क्या बनाना है, शब्द बनाने हैं दो दो। नेक्स्ट है मूल शब्द और प्रत्यय बताइए। मिलावट में मूल शब्द क्या है और प्रत्यय क्या है। कितनी अच्छी प्रैक्टिस जो है वो आपकी यहाँ पर हो जाएगी। तो मैं भी आपको करवाऊंगी, जब प्रैक्टिस जो है जैसे ही हिंदी व्याकरण कंप्लीट हो जाती है वैसे ही हम इनकी प्रैक्टिस भी करेंगे। तब तक आपका काम है इन क्वेश्चन को सॉल्व करना। यदि आप नहीं कर पा रहे हैं तो वीडियो को पॉज करके पीछे जाकर इसको देखना है कि हमने कहाँ पर ये वाला प्रत्यय पढ़ा था और हम कैसे इसको सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो थोड़ी सी मेहनत आपको भी करनी है। मिलावट, उठान, सुंदरता, लेखक और श्रेष्ठता, यहाँ जो भी शब्द हैं ये सब हम पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है एक प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाइए। समाज, लोक, नीति, देव, पुराण, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था एक प्रत्यय लगते ही पहले वर्ण में वृद्धि हो जाती है। इस तरीके से आपको ये काम करना है। चलिए प्रैक्टिस तो मैं आपको करवाऊंगी, आप इसकी चिंता ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हिंदी व्याकरण के नए टॉपिक के साथ। Thank you.